तमिल सुपरस्टार Rajinikanth ने तेलुगु आइकन एनटीआर के शताब्दी समारोह को संबोधित करते हुए राजनीति के बारे में कुछ दिलचस्प बातें कही हैं। उन्होंने कहा, भारी भीड़ को देखते हुए वो राजनीति के बारे में बोलना चाहते हैं, लेकिन उनका अनुभव उन्हें ऐसा करने से रोक रहा है। बता दें कि rajinikanth ने 2021 में अपने खराब स्वास्थ्य का हवाला देते हुए राजनीति में प्रवेश करने की योजना को छोड़ दिया था। rajinikanth ने याद किया कि कैसे वो एनटीआर से प्रेरित थे। उन्होंने उनके बेटे और प्रमुख टॉलीवुड अभिनेता बालकृष्ण की प्रशंसा की और पूर्व मुख्यमंत्री और टीडीपी अध्यक्ष एन चंद्रबाबू नायडू के विजन की भी सराहना की। अभिनेता ने कहा कि एनटीआर की पहली फिल्म जो उन्होंने देखी वो पाताल भैरवी थी और इसने उनके दिमाग पर एक छाप छोड़ी। इसके साथ ही rajinikanth ने कहा कि जब वो सहायक अभिनेता और खलनायक के रूप में काम कर रहे थे तो एक निर्देशक ने उनसे संपर्क किया और जानना चाहा कि क्या वो किसी फिल्म में नायक के रूप में काम करेंगे। rajinikanth ने जवाब में कहा, उस समय मुझे नायक के रूप में काम करने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। निर्देशक ने मुझे कम से कम एक बार स्क्रिप्ट सुनने के लिए कहा और बताया कि फिल्म का शीर्षक भैरवी है। जैसे ही मैंने फिल्म का नाम सुना, मैंने इसे स्वीकार कर लिया। बता दें कि rajinikanth समेत तमाम दिग्गजों ने एनटीआर के शताब्दी समारोह में शिरकत की थी।